Good morning class, first I am your Hindi teacher, today I will teach you Hindi Students, आज मैं आपको सब्जेक्ट हिंदी, फर्स्ट पढ़ाऊंगी बिटा हिंदी आथार Open your book बिटा, जैसे कि चेप्टर 3 चल रहा था, तो निकाल दिये चेप्टर 3 पेज नंबर 30 पर आजाईए, लेक्चर 14 देखिए, उचारण कीजिए और लिखिए, उचारण कीजिए और लिखिए, चलिए विटा मश्हूर, मूरत, सूरज, भालू नाखून सहतूत ठीक है? लिख लिया? कोशन नंबर 1 पर आजाईए, बॉक्स में दिये गए, छोट व और बड़ व की मात्रा वाले शब्द आपस में मिल गए हैं, इन्हें अलग अलग करके लिखिए बेटा ये देखे ये बॉक्स में छोटे हूँ और बड़े हूँ की मात्रा वाले शब्द दिये हैं इसमें से हमें अलग-अलग करके शब्द लिखना है ठीक है तो चलिए पहले लिखूंगी छोटे हूँ की मात्रा वाले ठीक है तो लिखिए दातून ठीक है जामुन सुब सुराई ठीक है? गुड़हल ये क्या है? छोटे उकी मात्रा वाले शब्द आप लिखेंगे बड़े उकी मूली सुरज देख रहे हैं ना? दूद ठीक है? चूहा तरबूच ये हो गए बड़े उकी मात्रा वाले शब्द ठीक है बच्चो? कुशन नमबर टू ये आप हॉमबर्ग में कम्प्लीट करेंगे चित्र को देखकर पूरा नाम लिखिए ये आप हॉमबर्ग में कम्प्लीट करेंगे ये क्या है? तरबूच जूता अम्बूद दूद ठीक है? तो भी टे लेक्चोर कम्प्लीट थेंक यू क्लास